हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ मकर संक्रांति के उपलक्ष्य पर उत्तराखंड कुमाऊं की बहुत ही पॉपुलर रेसिपी। इसे घुघुती या घुघुते भी कहा जाता है। यह मकर संक्रांति पर बनाया जाता है। पूरे उत्तराखंड कुमाऊं में इसे बहुत धूमधाम से मनाया जाता है इस त्यौहार को मकर संक्रांति पर, और घुघुते बनाए जाते हैं। सबसे पहले इसे कौवे को खिलाया जाता है मकर संक्रांति के दिन, फिर बच्चों को दिया जाता है। बच्चे इसकी माला पहनते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं, बहुत ही हेल्दी होते हैं, क्योंकि इसे हमने गुड़ और आटा से बनाया है। सबसे पहले हमें इसके लिए गुड़ की चाशनी बनानी है। इसे हम गुड़ से बनाएंगे। तो गुड़ को हमने तोड़ लिया है एक कटोरी में। इसमें हमें एक कटोरी गुड़ इस तरह से तोड़ लेना है। अब डालेंगे आधा कटोरी या एक कटोरी पानी। अब गुड़ को डालेंगे। गैस का फ्लेम लो रखें और गुड़ को ना थोड़ा सा हिला लें। गुड़ के पानी गुड़ के पानी को इस तरह से मिक्स कर लें एक चम्मच से, ताकि गुड़ हमारा जल्दी से पिघल जाए और इसका घोल रेडी हो जाए। बहुत ज़्यादा हमें गुड़ के पानी को पकाना नहीं है। इसमें थोड़ा सा इलायची भी डाल देंगे, इससे घुघते का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हमने दो कटोरी आटा ले लिया है, उसमें थोड़ा सा हम डालेंगे तिल, सफ़ेद तिल जो आते हैं बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। दो चम्मच नारियल का बुरादा डालेंगे, घी डालेंगे और गुड़ के पानी से इसे हम गूंद लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके गुड़ का पानी डालना है, एक साथ ना डालें। दोस्तों, अगर आपको तिल और नारियल का बुरादा जो रहता है वो ना डालना हो तो ना डालें, आपके पास ना हो। मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इससे ना घुघते का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो ये देखिए, इस तरह से हमें आटा गूंद लेना है। इसका आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ना हो, थोड़ा सा इसका आटा जो रहता है हार्ड ही रहता है, क्योंकि जब हम इसे फ्राई करते हैं ना, अगर ये सॉफ्ट होंगे तो घुघुते हमारे टूट जाएंगे। इसलिए इसका आटा थोड़ा सा हार्ड ही रखें, बहुत ज़्यादा हार्ड भी ना रखें। इस तरह से रखें कि ताकि हमारे घुघुते बन जाएं। बहुत ज़्यादा अगर हार्ड होगा तो घुघुते भी नहीं बन पाएंगे, और सॉफ्ट होगा तो जब हम ऑयल में फ्राई करेंगे घुघुतों को तो वो टूट जाएंगे। अब हमें इस तरह से घुघुते बना लेना है, घुघुते का शेप देते हुए। आप चाहें तो हाथ से भी कर सकते हैं, चाहे तो चकले पर इस तरह से बेल कर कर सकते हैं, बहुत आसानी से बन जाते हैं। साथ में खजूरें भी बनाए जाते हैं इसी आटे के, और बहुत से खिलौने बच्चों के लिए बनाए जाते हैं। क्या करेंगे, घुघते जैसी सारे घुघते एक साथ पहले तैयार कर लेंगे, फिर इसे हम फ्राई कर लेंगे।
इसे हमें गोल्डन कलर होने तक फ्राई करना है, इसलिए अच्छे से इन्हें फ्राई करें मीडियम फ्लेम पर, ताकि अंदर से भी घुघुते ना पक जाएं।
इस तरह से देख सकते हैं आप कितने टेस्टी, कितने डिलीशियस दिख रहे हैं ये घुघुते। तो साथ में आप इनके खजूर भी बना सकते हैं और भी चीज़ें बना सकते हैं, बहुत ही यम्मी लगते हैं खाने में। तो दोस्तों, एक बार आप लोग भी पहाड़ी रेसिपी घुघते घुघुती की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और पहाड़ी स्वीट डिश का आनंद उठाएं। तो दोस्तों, अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो के नीचे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Thank you for watching.